Hello everyone, welcome to VyingPhysics. तो मैथमेटिकल फिजिक्स का एक नया टॉपिक हम स्टार्ट करने जा रहे हैं, vector algebra and vector calculus. तो जैसे कि आपको पता ही होगा कि vector calculus जो है वो नेट में भी उससे एक से दो क्वेश्चन बनते हैं और GATE में भी हमारे एक से दो क्वेश्चन बनते हैं। जनरली दो ही question vector algebra vector calculus से GATE में बनते हैं। T I F R में भी एक क्वेश्चन अपना vector calculus से बनता है। तो हम स्टार्ट करेंगे बेसिक से, तो स्टार्ट नहीं करेंगे क्योंकि बेसिक्स आपको पता ही है वेक्टर का, तो बहुत ज़्यादा मतलब addition, subtraction, types of vector ये पढ़ने का फ़ायदा नहीं है। तो हम स्टार्ट कर रहे हैं डिफ्रेंशिएशन ऑफ वेक्टर से। वेक्टर्स का डिफ्रेंशिएशन कैसे करते हैं, वेक्टर डिफरेंशियल ऑपरेटर क्या होता है, Gradient of scalar function हम कैसे निकालते हैं, क्या बताता है gradient of scalar function, directional derivative of a scalar function along the direction of any vector, equation of tangent plane कैसे फाइंड आउट करते हैं। मोस्टली क्वेश्चन हमारे बनते हैं इक्वेशन ऑफ टेंजेंट प्लेन से, डायरेक्शनल डेरिवेटिव से, और ग्रेडियंट से भी। ग्रेडियंट से भी किस टाइप के क्वेश्चन बनते हैं कि आपसे नॉर्मल पूछ लिया जाए कि नॉर्मल वेक्टर हम कैसे फाइंड आउट करेंगे या यूनिट नॉर्मल वेक्टर किसी भी सरफेस के लिए कैसे फाइंड आउट करेंगे। तो इस टाइप के क्वेश्चन अपने बनते हैं, वो हम देखेंगे वीडियो में कि कैसे क्वेश्चन आपके बनते हैं और कैसे आप अटेम्प्ट करोगे। तो अगर आपको हमारी वीडियोज़ अच्छी लगती हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करो, वीडियो को लाइक करो और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करो। तो आज की वीडियो का टॉपिक है अपना डिफ्रेंशिएशन ऑफ वेक्टर्स। तो डिफ्रेंशिएशन देखना है हमें किसका, वेक्टर्स का। तो डिफ्रेंशिएशन से मतलब क्या है कि रेट ऑफ चेंज ऑफ देखना है हमें जिस भी वेक्टर का हम फाइंड आउट करते हैं। रेट ऑफ चेंज मतलब उसका derivative with respect to time, कि टाइम के साथ वो वेक्टर जो है वो कैसे चेंज होता है, ठीक है। तो हम क्या मान के चलते हैं कि एक पार्टिकल है, if a particle is moving moving particle is moving along a curve, एक कर्व के अलोंग वो मूव करता है और कर्व हमें ऐसे गिवन है, ठीक है। एक पर्टिकुलर टाइम पे हम मान लेते हैं कि वो पॉइंट P पे था, तो उसकी पोजीशन अगर हम देखें ओरिजिन से पार्टिकल की, तो वो जो वेक्टर होगा वो हमारा क्या होगा, पोजीशन वेक्टर होगा r, ठीक है। अगर ये r vector जो है वो हमारा क्या है, ये तो हम मान लेते हैं O point जो ओरिजिन को रिप्रेजेंट कर रहा है, तो ओरिजिन से जो O P vector है अपना वो क्या है, r vector है, जो क्या बता रहा है, position of particle जो मूव कर रहा है इस कर्व के अलोंग, और वो किस टाइम पे है पोजीशन, एट टाइम टी, ठीक है। अब हम क्या देखते हैं कि dt time के बाद उसने इतनी डिस्टेंस ट्रेवल कर ली और वो किस पॉइंट पे आ गया, Q पे आ गया। तो ये जो वेक्टर होगा वो क्या हो गया, R plus del R, ठीक है। डेल आर जो है उसने डिस्टेंस ट्रेवल करी है, डेल आर जो है वो ये वेक्टर है। तो अगर ये वेक्टर अब हमें फाइंड आउट करना पड़े ओ क्यू, तो वो क्या हो जाएगा, O P plus P Q, ठीक है। तो हमारे पास क्या आएगा, R plus R plus del R, O Q vector आ जाएगा। तो जो ओ क्यू वेक्टर है, जो आर प्लस डेल आर है, वो हमारा क्या है, position of particle, position of particle at time T plus delta T, ठीक है। तो यहाँ पे हम क्या बोल रहे हैं कि पार्टिकल मूव कर रहा है इस कर्व के अलोंग, और पार्टिकल एक पॉइंट P पे था, किस टाइम पे, एट टाइम टी पे वो पॉइंट P पे था, तो उसका जो पोजीशन वेक्टर था वो कितना था, आर वेक्टर था। और अगर उसके पोजीशन वेक्टर है यहाँ पे, ठीक है, और अगर डेल्टा टी टाइम के बाद हम बात करते हैं T minus T plus delta T time में उसकी जो पोजीशन होती है वो क्या होती है, आर प्लस डेल्टा आर। तो यहाँ पे रेट ऑफ चेंज की अगर हम बात करें तो पोजीशन में जो चेंज आया है वो कितना आया है, डेल्टा आर, और कितने टाइम में चेंज आया है, डेल्टा टी टाइम में। तो delta R by delta T जो है वो क्या बता रहा है हमें, रेट ऑफ चेंज बता रहा है पार्टिकल की पोजीशन में। और अगर हम मान के चलते हैं कि डेल ऑफ टी अगर टेंस टू ज़ीरो है, अगर ये जो डेल डेल्टा टी है वो टेंस टू ज़ीरो है, तो अगर delta T tends to zero होगा तो क्यू पॉइंट जो है वो टेंस करेगा किसको, पी को। तो क्यू हमारा किसकी तरफ होगा, पी की तरफ होगा। मतलब ये बहुत ही कम होगा डेल्टा आर। अगर delta T tends to zero है तो डेल्टा आर भी हमारा क्या होगा, टेंस टू ज़ीरो होगा। उसको हम किससे लिखेंगे, D of R vector divided by D of T, तो इससे हम लिखेंगे, ठीक है। तो ये जो वेक्टर आएगा क्यू टेंस टू क्या करेगा, पी। तो ये जो वैल्यू है हमारी, अगर बहुत स्मॉल चेंज हम देख रहे हैं तो हम किससे रिप्रेजेंट करते हैं, D R by D T. और ये D R by D T है वो एक तरह से क्या बताएगा, टेंजेंट वेक्टर बताएगा। इस पॉइंट पे जो टेंजेंट होगा ना वो वेक्टर है, टेंजेंट वेक्टर है एट पॉइंट पी।
वो हमारा क्या है, d r by d t है, वो क्या है, टेंजेंट वेक्टर है, ठीक है। तो अगर d r by d t हमें फाइंड आउट करना है, मतलब जिस भी पॉइंट पे हमें फाइंड आउट करना है ना रेट ऑफ चेंज जिस पॉइंट के अबाउट, उस पर हमें क्या फाइंड आउट करना है, टेंजेंट वेक्टर फाइंड आउट करना है। अब अगर डायरेक्शन की अगर हम बात करें ना, ये जो भी वेक्टर हमारे पास आएगा रेट ऑफ चेंज के लिए, उसकी डायरेक्शन क्या होगी, तो डायरेक्शन की अगर हम बात करें, डायरेक्शन ऑफ इस वेक्टर, इसको हम क्या बोल रहे हैं, टेंजेंट वेक्टर। तो टेंजेंट वेक्टर की डायरेक्शन की सिर्फ हम बात कर रहे हैं, तो हम क्या लिखेंगे, d r by d t जो है वो टेंजेंट वेक्टर है, उसको अगर हम उसी के मैग्नीट्यूड से डिवाइड कर देते हैं तो हमारे पास क्या आएगी, सिर्फ डायरेक्शन आएगी, या फिर हम बोले कि क्या आएगा, यूनिट वेक्टर आएगा। यूनिट वेक्टर सिर्फ डायरेक्शन को ही बताता है क्योंकि उसका मैग्नीट्यूड तो क्या होता है, वन होता है। तो डायरेक्शन क्या आ जाएगी इस टेंजेंट वेक्टर की, वो हम ऐसे निकालेंगे, ठीक है। अब क्योंकि हम कह रहे हैं कि पार्टिकल मूव कर रहा है और आर वेक्टर क्या है, उसकी पोजीशन है, तो अगर d r by d t की हम बात करें ना, आर को हम क्या बोल रहे हैं, आर क्या है, पोजीशन वेक्टर है, पोजीशन ऑफ पार्टिकल है, पोजीशन वेक्टर है। तो d r by d t जो हम निकाल रहे हैं रेट ऑफ चेंज, वो हमें क्या बताएगा, वेलोसिटी वेक्टर बताएगा, वेलोसिटी ऑफ पार्टिकल बताएगा, ठीक है। और अगर एक बार और हम डेरिवेटिव लेते हैं, d square r by d t square निकालते हैं, तो वो क्या बताएगा, एक्सेलरेशन बताएगा पार्टिकल की। तो ये तो आपको पता ही है। एक एग्जाम्पल से मान लो हम देखते हैं कि आर वेक्टर हमें गिवन है, किस टाइप से गिवन है, a cos t I cap plus a sine t j cap, इस टाइप से आपको गिवन। तो ये वेक्टर अगर आप देखो तो आई और जे मतलब एक्स और वाई डायरेक्शन में आपको गिवन। तो ये मान लेते हैं एक्स डायरेक्शन है, ये हमारे पास वाई डायरेक्शन है, मैग्नीट्यूड है ए, ठीक है, और टी पे डिपेंड कर रहा है कि किसी पर्टिकुलर टाइम में उसकी वैल्यू कितनी होती है। तो यहाँ पे टी की वैल्यू अगर हम जीरो लेते हैं, at time t is equal to zero हम देख रहे हैं, तो t is equal to zero, cos zero की वैल्यू क्या होगी, वन होगी, और यहाँ पे साइन जीरो जीरो आएगा। तो जो आर वेक्टर है वो क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, अगर t is equal to zero हमने लिया तो आर वेक्टर क्या होगा, a into में i cap direction, x cap direction, ठीक है। दूसरा, अगर t is equal to pi by two पे हम बात करें तो ये वैल्यू वन आएगी, तो उस केस में जो डायरेक्शन होगी पोजीशन वेक्टर की वो कैसे होगी, a into में जे कैप, मतलब पार्टिकल जो है वो ऐसे मूव किया है जीरो से पाई बाई टू में, ठीक है। अब पाई बाई टू से अगर three pi by two value हम लेते हैं कोस की, या फिर पाई लेते हैं, पाई वैल्यू हम लेते हैं, तो यहाँ पे कोस पाई आएगा माइनस वन आएगा, ठीक है। तो टाइम की वैल्यू अगर हमने pi by two to pi ली तो पोजीशन वेक्टर हमारा क्या हो गया, ऐसे हो गया माइनस आई कैप। तो पार्टिकल ऐसे मूव किया होगा, ठीक है। थ्री बाई टू लेंगे तो हम ऐसे वैल्यू आएगी, यहाँ पे पोजीशन आएगी पार्टिकल की और अगेन टू पाई पे सेम ही वैल्यू आएगी। तो पार्टिकल जो मूव कर रहे हैं ना वो ऐसे मूव कर रहे हैं। और अगर इसकी वेलोसिटी की हम बात करें, वेलोसिटी क्या होगा, रेट ऑफ चेंज होगा, तो d r by d t हम फाइंड आउट करेंगे, वो क्या बताएगा हमें, वेलोसिटी ऑफ पार्टिकल। तो ऐसे हमने देख ही लिया कि पार्टिकल इस टाइप से मूव किया होगा, तो वेलोसिटी की डायरेक्शन तो हमें पता है ऐसे ही है। लेकिन अगर किसी पर्टिकुलर टाइम पे हम निकालें, अब d r by d t हमें लेना है टाइम के साथ डेरिवेटिव, तो वेलोसिटी हमारा क्या आएगा, ए कोस का डेरिवेटिव हम लेंगे तो क्या आएगा, minus sine t i cap, sine का लेंगे तो कोस ही आएगा, a cos t j cap, ये वैल्यू आ रही है, ठीक है। तो अगर t is equal to zero पे ही वेलोसिटी की डायरेक्शन हम देखते हैं तो वेलोसिटी की डायरेक्शन कौन सी होगी, जो इस पे टेंजेंट वेक्टर होगा ना, इस पॉइंट पे टेंजेंट वेक्टर की जो डायरेक्शन होगी वो हमारी वेलोसिटी की। पार्टिकल अगर ऐसे मूव कर रहा है ना तो इस डायरेक्शन में हम टेंजेंट देखें, ड्रॉ करेंगे, तो ये जो डायरेक्शन होगी वो वेलोसिटी की होगी। आप इधर से भी चेक करोगे, t की जगह पे जीरो पुट करोगे तो यहाँ पे t sin t zero रखेंगे तो जीरो वैल्यू आएगी, कोस t कोस जीरो रखेंगे तो वन आएगा, ए जे कैप, तो a into में जे कैप, यही डायरेक्शन अपने पास आ रही है, ठीक है। जे कैप डायरेक्शन वाई वाली डायरेक्शन है। सिमिलरली इस पॉइंट पे आप चेक करोगे तो ये डायरेक्शन हमें मिलेगी टेंजेंट वेक्टर की। इस पॉइंट पे आप चेक करते हो तो वेलोसिटी की ये डायरेक्शन मिलेगी, यहाँ पे चेक करोगे तो ये डायरेक्शन मिलेगी। और ये डायरेक्शन हमें किससे मिल रही है, d r by d t से मिल रही है। वेलोसिटी जब हम निकालेंगे डिफ्रेंशिएशन करके, तो अगर उस पर्टिकुलर टाइम पे हम देखते हैं डायरेक्शन तो ऐसे डायरेक्शन हमें मिलेंगी। अगर मान लो यहाँ पे कहीं हम डायरेक्शन चेक कर रहे हैं तो इस टाइप की डायरेक्शन हम मिले हमें मिलेगी जिसमें एक्स कंपोनेंट भी होगा और वाई कंपोनेंट भी होगा। तो अगर इस डायरेक्शन में एक्स कंपोनेंट की हम बात करें तो एक्स तो क्या है, पॉजिटिव है, वाई जो है वो पॉजिटिव है, लेकिन एक्स की तरफ इसको हम डिवाइड करेंगे तो ऐसे करेंगे, कंपोनेंट रिजोल्व करेंगे ना वेक्टर को, तो ऐसे करेंगे तो x तो हमें नेगेटिव मिलेगा और y क्या मिलेगा, पॉजिटिव। फॉर एग्जांपल ये टाइम जो है वो हमारे पास क्या है, पाई बाई फोर है। तो पाई बाई फोर के लिए अगर वैल्यू आप फाइंड आउट करोगे, क्योंकि यहाँ पे एंगल कितना होगा, पाई बाई फोर ही होगा, ठीक है। पाई बाई फोर के लिए अगर आप फाइंड आउट करोगे वैल्यू तो साइन पाई बाई फोर तो पॉजिटिव वैल्यू ही होती है, लेकिन यहाँ पे क्या है, नेगेटिव, तो x क्या होगा, नेगेटिव होगा और y की वैल्यू क्या आएगी, पॉजिटिव आएगी, ठीक है। तो ऐसे किसी भी पॉइंट पे आप वेलोसिटी फाइंड आउट कर सकते हो, उसकी डायरेक्शन आपको पता चलेगी किससे, d r by d t से। नेक्स्ट है अपना वेक्टर डिफरेंशियल ऑपरेटर। तो वेक्टर डिफरेंशियल ऑपरेटर जैसे कि आपको नाम से ही दिख रहा है, एक ऑपरेटर है जो कि क्या है, वेक्टर है, डिफरेंशियल ऑपरेटर है, लेकिन वो क्या है, वेक्टर है। तो कैसे हम लिखेंगे? वेक्टर डिफरेंशियल ऑपरेटर जो होता है उसको हम रिप्रेजेंट करते हैं डेल से, या फिर हम बोलें इसको नेबला, ऐसे हम लिखते हैं। और ये क्या कैसे लिखते हैं, del by del x i cap plus del by del y j cap plus del by del z k cap. अब क्योंकि ये क्या है, एक डिफरेंशियल ऑपरेटर है, ऑपरेटर है ये, वेक्टर वेक्टर तो है क्योंकि आई कैप जे कैप और के कैप डायरेक्शन तो है इसके साथ में, लेकिन क्या है ये डिफरेंशियल ऑपरेटर है। तो जब ऑपरेटर होता है ना तो ये वेक्टर्स वाले रूल फॉलो नहीं करता। जैसे कि हम वेक्टर्स में देखते हैं कि ए डॉट बी जो है वो किसके इक्वल होता है, बी डॉट ए के इक्वल होता है। लेकिन वेक्टर तो है डिफरेंशियल ऑपरेटर जो है, लेकिन ये इसको सेटिस्फाई नहीं करेगा कि ए डॉट डेल हम लिखें वो किसके इक्वल आए, डेल डॉट ए के, ये इसके इक्वल नहीं आता है। क्योंकि इसको अगर आप सोल्व करोगे तो क्या आएगा, ए एक्स कंपोनेंट इंटू में del by del x plus A y del by del y plus A z del by del z, और ये वाली जो टर्म है वो किसके इक्वल आएगी, del A x upon del x plus del A y upon del y plus del A z upon del z. तो जब आप इसको सोल्व करते हो ना तो यहाँ पे क्या है, ए एक्स जो भी कंपोनेंट होगा उसका हम क्या ले रहे हैं, डिफ्रेंशिएशन ले रहे हैं विद रिस्पेक्ट टू एक्स। तो हमारे पास क्या आएगा, कोई भी स्केलर आएगा, एक स्केलर फंक्शन हमें यहाँ पे मिलेगा, ठीक है। एक्स वाई जेड में वैल्यू मिल सकती है या कांस्टेंट वैल्यू मिल सकती है, एक स्केलर फंक्शन हमें मिलेगा। लेकिन यहाँ पे अगर आप देखो ना तो ये हमारा क्या है, ऑपरेटर है, यहाँ पे स्केलर फंक्शन है, इसका अगर हम डॉट लेंगे बी के साथ तो स्केलर फंक्शन इंटू में बी आ जाएगा। लेकिन अगर इस इस ऑपरेटर का अगर हम डॉट लेते हैं बी के साथ तो यहाँ पे क्या आएगा, curl del by B x by del x, ऐसे वैल्यू आएगी, और यहाँ पे B y upon del y. तो ऐसे सोल्व करना पड़ेगा हमें। यहाँ पे डेरिवेटिव किसका होगा, बी वेक्टर का होगा, जो बाद में लिखा जा रहा है ना। ऑपरेट किस पे करेगा ये, जो बाद में इस पे वैल्यू आती है ना उस पे ऑपरेट करता है। तो यहाँ पे ए पे ऑपरेट किया इसने, लेकिन यहाँ पे क्या है, किसी पे ऑपरेट नहीं किया है। तो यहाँ पे ये क्या है, रिप्रेजेंट कर रहा है हमें, ऑपरेटर रिप्रेजेंट कर रहा है, और यहाँ पे ऑपरेट हो चुका है तो अपने पास क्या आया, स्केलर फंक्शन आया है। तो ये जो वेक्टर डिफरेंशियल ऑपरेटर है ना, ये है तो वेक्टर ही, लेकिन ये वेक्टर्स के रूल को फॉलो नहीं करता है क्योंकि ये क्या है, एक ऑपरेटर है। तो ऑपरेटर वेक्टर्स के रूल फॉलो नहीं करता है, ठीक है। ये ऑपरेटर जो हम पढ़ेंगे ना क्वांटम मैकेनिक्स में, उसमें भी हम देखेंगे कि ऑपरेटर्स जो हैं वो वेक्टर्स से कैसे डिफरेंट हैं, कैसे हम उनके क्वेश्चन सोल्व करते हैं ऑपरेटर्स में।
तो नेक्स्ट है अपना Gradient of scalar function. तो ग्रेडियंट हम कैसे निकालते हैं, gradient of scalar function. Gradient ध्यान रखना, मैं साथ में भी लिख रही हूँ। ग्रेडियंट किसका लेंगे, हमेशा स्केलर फंक्शन का लेंगे, ठीक है। और ग्रेडियंट लिखने के लिए स्केलर फंक्शन हमने लिख लिया फाई एक्स वाई जेड। इसका क्या ले रहे हैं, ग्रेडियंट ले रहे हैं, तो हम ऐसे रिप्रेजेंट करेंगे डेल फाई, ठीक है। तो यहाँ पे डेल जो है वो यही है, वेक्टर डिफरेंशियल ऑपरेटर जो है वो हम ऑपरेट करते हैं अगर फाई एक्स वाई जेड पे स्केलर फंक्शन है ये, तो हमारे पास क्या मिलेगा, एक वेक्टर मिलेगा। तो यहाँ पे अगर ग्रेडियंट हम एक स्केलर फंक्शन का लेते हैं तो हमारे पास क्या आता है, एक वेक्टर क्वांटिटी आती है। अब वेक्टर में दो चीज़ें होती है, एक तो मैग्नीट्यूड होती है और एक डायरेक्शन होती है, ठीक है। तो अगर ग्रेडियंट ऑफ स्केलर फंक्शन को हम डिफाइन करें तो कैसे डिफाइन करेंगे, it is defined as it is defined as a vector quantity as a vector quantity whose magnitude is whose magnitude represents, magnitude क्या रिप्रेजेंट करता है, represents rate of change of rate of change of phi x y z with respect with rate of change of uh, phi x y z along the direction along the direction of normal to the surface phi x y z is equal to c। ये जो सरफेस है phi x y z is equal to c से एक सरफेस हमारा ड्रॉ होगा, उसकी नॉर्मल जो भी डायरेक्शन होगी उसके अलोंग क्या करेंगे हम, रेट ऑफ चेंज लेंगे, किसका, फाई का। तो जैसे इसको हम लिखते हैं ना फाई एक्स वाई जेड को हम तो कैसे लिखेंगे, del by del x phi x i cap, phi x नहीं फाई एक्स वाई जेड, क्योंकि ये क्या है, एक स्केलर है। तो del phi by del x i cap plus del phi upon del y j cap plus del phi upon del z k cap, ऐसे हम लिखेंगे, ठीक है। तो जिस भी डायरेक्शन में, तो यहाँ पे हम क्या बोल रहे हैं कि मैग्नीट्यूड जो है वो रिप्रेजेंट कर रहा है rate of change of phi x y z along the direction of normal to the surface this, and direction कैसे बताएंगे हम, ये तो मैग्नीट्यूड की हमने बात करी, direction is given as given along the normal to the surface, तो ये जो डेफिनेशन हमने लिखी है ना, इसको हम प्रूव करेंगे, देखना। तो यहाँ पे क्या बोला है हमने कि ग्रेडियंट ऑफ फाई जो है, स्केलर फंक्शन जो है वो क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, रेट ऑफ चेंज फाई का अलोंग the direction किसकी, नॉर्मल की डायरेक्शन में। नॉर्मल को हम एन डायरेक्शन से लिख रहे हैं, नॉर्मल की डायरेक्शन में जो चेंज होगा ना फाई में, उस डायरेक्शन में हम मूव कर रहे हैं। मान लो फाई हमारा ये है, कोई भी एक रैंडम सरफेस है हमारा, वो ये क्या है बता रहा है, phi x y z is equal to c, ठीक है। अब इसके नॉर्मल की अगर हम बात करें, ये जो प्लेन है वो हमने इस प्लेन में एक फाई हमने ड्रॉ किया, ठीक है। इसका नॉर्मल की हम बात करें तो अपवर्ड डायरेक्शन होगी या डाउनवर्ड होगी, तो ऐसे नॉर्मल मतलब इस सरफेस की क्या है, परपेंडिकुलर। तो ये डायरेक्शन हमने ऐसे मान ली, क्या डायरेक्शन है ये, नॉर्मल की डायरेक्शन है एन कैप, ठीक है। तो डायरेक्शन जो है ग्रेडियंट ऑफ फाई हम लेंगे तो डायरेक्शन हमारी किसकी आएगी, नॉर्मल की डायरेक्शन आएगी। और मैग्नीट्यूड जो आएगा वो क्या बताएगा, इस डायरेक्शन के अलोंग चेंज बताएगा फाई में, ठीक है। तो मान लो अगर ये हमारा डी एन है, कोई भी डिस्टेंस हमने मान ली डी एन, उसके कोरस्पॉन्ड फाई में कितना चेंज होता है ना, वो हमारा क्या है, ग्रेडियंट ऑफ फाई का मैग्नीट्यूड है, ठीक है। और ये हम नॉर्मल की ही डायरेक्शन में क्यों ले रहे हैं, जब ग्रेडियंट ऑफ फाई हम देखते हैं ना तो हम क्या कह रहे हैं कि डायरेक्शन जो वो होगी वो किस डायरेक्शन में होगी, अलोंग the normal direction होगी, और चेंज जो होगा फाई में वो भी नॉर्मल डायरेक्शन में होगा। तो एक बात हम यहाँ पे देखते हैं, वो क्या होता है, लेवल सरफेस। तो लेवल सरफेस कौन से होते हैं, जहाँ पे सरफेस पे अगर किसी भी पॉइंट पे हम वैल्यू चेक करें ना फाई एक्स वाई जेड की, तो वो क्या आएगी, सेम वैल्यू आएगी, ठीक है। तो यहाँ पे फॉर एग्जांपल अगर हम बात करें, जैसे कि इक्वी पोटेंशियल सरफेस होते हैं। इक्वी पोटेंशियल सरफेस में क्या होता है कि सरफेस पे किसी भी पॉइंट पे अगर आप पोटेंशियल चेक कर रहे हो ना तो वो क्या है, सेम है, इक्वी पोटेंशियल सरफेस बोलेंगे हम उनको। दूसरा होता है कि आइसोथर्मल सरफेस, मतलब टेम्परेचर सेम है, है ना। तो लेवल सरफेस का मतलब क्या है कि किसी भी पॉइंट पे अगर वैल्यू हम चेक कर रहे हैं ना उस स्केलर फंक्शन की, वो क्या आ रही है, सेम ही आ रही है, ठीक है, उसको हम लेवल सरफेस बोलेंगे। तो यहाँ पे बात क्या आती है कि अगर ग्रेडियंट ऑफ स्केलर फंक्शन हम ले रहे हैं और अगर हम मूव कर रहे हैं along the direction of surface, surface की डायरेक्शन में अगर हम कहीं पे मूव कर रहे हैं तो जो चेंज होगा ना ग्रेडियंट ऑफ फाई होगा, उसकी वैल्यू क्या आएगी, ज़ीरो आएगी, चेंज नहीं होगा उस, ठीक है, फाई में कोई चेंज नहीं होगा। और अगर हम अलोंग the normal देख रहे हैं ना तो हमारे पास फाई में चेंज ऑब्जर्व होगा, वो कैसे होगा वो हम देखते हैं। तो ग्रेडियंट ऑफ फाई हमने क्या बोला है अभी कि ग्रेडियंट ऑफ फाई जो होता है वो अलोंग the magnitude जो होता है वो फाई में चेंज बताता है along the direction of normal, और जो डायरेक्शन होती है वो नॉर्मल की ही डायरेक्शन होती है, ठीक है।
लेकिन हम क्या कह रहे हैं कि अगर उस सरफेस पे हम अलोंग the surface move करते हैं तो फाई में जो चेंज होगा वो ज़ीरो होगा, और अगर नॉर्मल के डायरेक्शन में हम मूव करते हैं तो फाई में कुछ चेंज हमें देखने को मिलेगा। तो ये हम बात कर लेते हैं कि कैसे होता है ऐसे। तो अगर हम बात करें कि if we are moving along the surface, तो अगर हम मूव कर रहे हैं अलोंग सरफेस तो हम मान लेते हैं कि ये सरफेस है ऐसे, ठीक है, जो फाई को रिप्रेजेंट करता है, और ऐसे हमने डायरेक्शन मान ली एक्स वाई जेड। तो किसी पॉइंट पी पे मान लो हम सरफेस पे यहाँ पे हैं और हम अलोंग the surface move कर रहे हैं, ऐसे हम मूव कर रहे हैं, अलोंग the surface move कर रहे हैं, ठीक है। और किसी अदर पॉइंट पे हम कहाँ पे आएंगे, मान लो हमने कितनी डिस्टेंस ट्रेवल की, डी आर, ठीक है। तो ये जो वेक्टर होगा उसको हमने मान लिया आर वेक्टर. जैसे कि हमने अभी देखा कि कर्व के अलोंग जब हम मूव करते हैं तो डी आर वेक्टर जो है, अगर हमारा d t tends to zero होता है तो ये किसको बताता है, टेंजेंट को बताता है, ठीक है, डी आर वेक्टर अभी हमने देखा। तो ये जो होगा, मान लो क्यू पॉइंट है, ये हमारा वही है r plus d delta r, d r है यहाँ पे, तो डी आर हम मान लेंगे, ठीक है। ये वेक्टर प्लस में ये वेक्टर हमारे पास ये वेक्टर देगा। तो हम क्या कह रहे हैं कि हमें चेंज किस में देखना है, फाई में देखना है। हम कितना मूव करे हैं, डी आर मूव करे हैं, तो हम चेंज कैसे निकालेंगे, डी फाई जो है वो हमने बोला है कि हमारे पास चेंज नहीं ऑब्जर्व होगा अगर हम सरफेस के अलोंग मूव कर रहे हैं, क्योंकि ग्रेडियंट ऑफ फाई जो होता है वो किसको रिप्रेजेंट कर रहा है कि लेवल सरफेसेस हमारे पास होते हैं, ठीक है। मतलब हर एक एक सरफेस अगर हमने लिया है ना किसी आर वेक्टर के कोरस्पॉन्ड, आर वेक्टर के कोरस्पॉन्ड कोई भी सरफेस हमने लिया है ना, उस पर सभी पॉइंट्स पे वैल्यू क्या आएगी, सेम आएगी, ठीक है। तो चेंज नहीं होगा अगर हम सरफेस के अलोंग मूव करें। तो डी फाई हमने ज़ीरो लिया तो डी फाई को हम कैसे लिख सकते हैं, पार्शियल डेरिवेटिव अगर हम लिखें एक्स वाई जेड के रेस्पेक्ट में तो ऐसे लिखेंगे, क्योंकि फाई हमारा किसका फंक्शन है, एक्स वाई जेड का फंक्शन है। तो डी फाई को हम कैसे लिखेंगे, del x del phi upon del x into में d x, del phi upon del y into में d y plus del phi upon del z into में डी जेड, किसके इक्वल है, जीरो के इक्वल है। इसको अगर आप लिखोगे, हम मान नहीं रहे अभी कि ये जीरो के इक्वल आता है, हम बस चेक करें कि डी फाई किसके इक्वल आएगा हमारा अगर हम सरफेस के अलोंग मूव कर रहे हैं, ठीक है। तो डी आर जो आर जो वेक्टर है वो हमारा क्या है, x i cap plus y j cap plus z k cap, और डी आर जो वेक्टर है वो क्या है, d x i cap plus d y j cap plus d z k cap, ठीक है। तो इनको हम सेपरेट लिख लेते हैं, कैसे लिखेंगे, del phi upon del x i cap plus del phi upon del y j cap plus del phi upon del z k cap, और इसका डॉट प्रोडक्ट अगर हम लेते हैं किसके साथ, d x i cap plus d y j cap plus d z k cap, ठीक है। तो ये जो वेक्टर है वो हमारा क्या बता रहा है, डी आर वेक्टर को बता रहा है, और ये जो टर्म है वो हमारी क्या बता रही है, ग्रेडियंट ऑफ फाई बता रही है, ग्रेडियंट ऑफ फाई बता रही है किस पॉइंट पे, पी पॉइंट पे, ठीक है ना, क्योंकि एक्स वाई जेड जो वैल्यू है वो पी पॉइंट की वैल्यू है। तो ग्रेडियंट ऑफ फाई बता रही है एट the point P. अब यहाँ पे अगर आप देखो कि ये जो वेक्टर है ये तो हम क्या निकाल रहे हैं, ग्रेडियंट ऑफ फाई निकाल रहे हैं। तो ग्रेडियंट ऑफ फाई हमने क्या बोला कि वो अलोंग the normal direction होता है, तो ग्रेडियंट ऑफ फाई की डायरेक्शन जो है वो नॉर्मल की डायरेक्शन है। तो वेक्टर से ये जो प्लेन है इसके परपेंडिकुलर डायरेक्शन होगी नॉर्मल की, और डी आर जो है वो टेंजेंट ड्रो टेंजेंट बता रहे हैं हम। डी आर किसको रिप्रेजेंट कर रहे हैं कि जो सरफेस है उस पर क्या है, एक टेंजेंट है। सरफेस का नॉर्मल और उसकी डॉट प्रोडक्ट हम किसके साथ ले रहे हैं, टेंजेंट वेक्टर के साथ। एंगल बिटवीन देम क्या है, नाइन्टी डिग्री है, तो डॉट प्रोडक्ट क्या आएगी, जीरो आएगी। तो ये वैल्यू हमारे पास जीरो आ गई। तो यहाँ से क्या मिला हमें कि डी फाई की वैल्यू क्या है, जीरो। तो हम क्या बोलेंगे कि अगर हम अलोंग the surface move करते हैं तो डी फाई की वैल्यू क्या आती है, जीरो आती है। अब अगर हम along the perpendicular direction move कर रहे हैं तो यहाँ पे डी आर जो है ना वो परपेंडिकुलर डायरेक्शन को ही रिप्रेजेंट करेगा। तो परपेंडिकुलर डायरेक्शन डी आर जो होगा वो किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, नॉर्मल के डायरेक्शन को रिप्रेजेंट कर रहा है। तो हम क्या कह रहे हैं कि अलोंग the normal direction अगर हम मूव करते हैं तो डेल फाई पी इंटू में डी आर की वैल्यू है वो नॉन जीरो आएगी, ठीक है। और वो क्योंकि डॉट प्रोडक्ट क्या हो जाएगी, अलोंग the normal move कर रहे हैं तो एंगल बिटवीन देम क्या होगा, जीरो होगा, तो वो वैल्यू हमारी नॉन जीरो आएगी। तो हम क्या कह रहे हैं कि जो ग्रेडियंट ऑफ फाई है ना वो किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, उसका जो मैग्नीट्यूड है वो हमें क्या बता रहा है, rate of change of phi along the direction of normal, ठीक है। और जो डायरेक्शन है वो क्या बता रही है, अब ग्रेडियंट ऑफ फाई क्योंकि एक वेक्टर क्वांटिटी है तो उसका मैग्नीट्यूड भी होगा और उसकी डायरेक्शन भी होगी, तो डायरेक्शन जो है वो नॉर्मल की डायरेक्शन को रिप्रेजेंट करता है, ठीक है। एक एग्जाम्पल हम देख लेते हैं। तो ग्रेडियंट ऑफ scalar function पे क्वेश्चन आपके किस टाइप के बनेंगे, तो क्वेश्चन में आपको किस टाइप के मिलेंगे कि आपको गिवन होगा, क्या गिवन होगा, जो सरफेस है हमारा फाई एक्स वाई जेड जो है is equal to सी, ऐसे एक इक्वेशन आपको गिवन होगी सरफेस की। और आपसे क्या पूछेंगे, normal to that surface, normal हमें फाइंड आउट करना है इस सरफेस पे, ठीक है। या फिर क्वेश्चन आपसे क्या बन सकता है कि यूनिट नॉर्मल हमें फाइंड आउट करना है, या फिर हम क्या बोलें कि सिर्फ डायरेक्शन हमें फाइंड आउट करनी है ग्रेडियंट की। तो यूनिट नॉर्मल वेक्टर अगर हमें फाइंड आउट करना हो तो हम कैसे फाइंड आउट करेंगे, तो नॉर्मल हमारा क्या आएगा, नॉर्मल की डायरेक्शन निकालनी है, सरफेस पे नॉर्मल निकालना है, मतलब हमें क्या निकालना है, ग्रेडियंट ऑफ फाई निकालना है, ठीक है। और अगर यूनिट नॉर्मल वेक्टर निकालना है तो ग्रेडियंट ऑफ फाई को हम क्या करेंगे, डिवाइड करेंगे ग्रेडियंट ऑफ फाई के मैग्नीट्यूड से।
तो हमारे पास क्या आ जाएगा, यूनिट नॉर्मल वेक्टर आ जाएगा। तो एक एग्जाम्पल हम देख लेते हैं, और एग्जाम्पल हमारा क्या है कि हमें unit normal vector find out करना है। किसका, फाइंड यूनिट नॉर्मल वेक्टर, या फिर हम बोलें unit normal for the sphere, ठीक है। तो स्फीयर की इक्वेशन तो आपको पता ही होती है क्या होती है। तो अगर आपको इक्वेशन पता है और हमें नॉर्मल फाइंड आउट करना है तो हमें क्या निकालना है, ग्रेडियंट ऑफ फाई निकालना है। और वैसे भी आपको पता है कि स्फीयर के लिए जो सरफेस पे नॉर्मल होता है वो क्या होता है, आर कैप डायरेक्शन होती है। यूनिट अगर हम बात कर रहे हैं तो आर कैप होगी, ठीक है। आर वेक्टर जो होता है वो स्फीयर पे क्या होता है, नॉर्मल होता है। जैसे कि आपने देखा ही होगा कि अगर ये डायरेक्शन है हमारी एक्स वाई जेड और ये स्फीयर है, तो जो आर कैप वेक्टर होगा वो क्या होगा, परपेंडिकुलर होगा सरफेस पे। तो आर कैप वेक्टर जो है वो क्या है, रेडियस वेक्टर है, ठीक है। अब यूनिट निकालना है मतलब हमें क्या निकालना है, gradient of phi divided by gradient of phi का मैग्नीट्यूड। अब यहाँ पे फाई क्या है, इक्वेशन क्या होती है स्फीयर की, x square plus y square plus z square is equal to a square हम मान लेते हैं, जहाँ पे ए क्या है, radius of square, radius of sphere है, ठीक है, या फिर आर स्क्वायर से ही हम लिख लेते हैं इसको। तो हमने ऐसे लिख लिया, ठीक है। अब ये किस फॉर्म की आपको दिख रहा है कि five x y z is equal to c, यही सरफेस हमें गिवन है, यहाँ पे कांस्टेंट है रेडियस का स्क्वायर, तो तो ग्रेडियंट ऑफ फाई हम निकालेंगे डेल ऑफ फाई, तो वो हमें एक वेक्टर मिलेगा। तो डेल ऑफ फाई अगर हम निकालते हैं तो क्या आ जाएगा, एक्स का, एक्स के रेस्पेक्ट में हम करेंगे इंटू में आई कैप, तो two x i cap plus two y j cap plus two z k cap, और ग्रेडियंट ऑफ फाई हम निकाल रहे हैं, ठीक है। तो ये वैल्यू हमारे पास आ गई। नेक्स्ट कांस्टेंट का तो हमारा ज़ीरो हो जाएगा। अब हमें निकालना क्या है कि gradient of phi divided by gradient of phi का मैग्नीट्यूड, तो इसका मैग्नीट्यूड से हम इसको डिवाइड करेंगे, टू हम कॉमन ले लेते हैं, तो x i cap plus y j cap plus z k cap ये है, और मैग्नीट्यूड से हम डिवाइड करेंगे तो क्या आएगा, टू का टू क्या हो जाएगा, फोर हो जाएगा, x square plus y square plus z square, ठीक है। अब फोर जो है वो स्क्वायर रूट से बाहर आएगा तो टू आएगा, तो टू से टू कैंसिल हो जाएगा, तो ये वैल्यू है हमारे पास। अब इसको अगर आप देखो ना तो ये हमारे पास क्या है, ये तो है हमारे पास रेडियस वेक्टर, और ये क्या है, उसका मैग्नीट्यूड है रेडियस वेक्टर का। तो रेडियस वेक्टर को हमने उसके मैग्नीट्यूड से डिवाइड कर दिया तो हमारे पास क्या आ गया, यूनिट रेडियस वेक्टर आ गया। तो जो यूनिट नॉर्मल होता है स्फीयर के लिए वो क्या होता है, यूनिट रेडियस वेक्टर होता है, ठीक है। तो आज की वीडियो तो यहीं पे ख़त्म होती है। डायरेक्शनल डेरिवेटिव कैसे निकालते हैं और टेंजेंट प्लेन की इक्वेशन कैसे निकालते हैं, जिस पे ज़्यादा क्वेश्चन बनते हैं, वो हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। ये क्वेश्चन है आपके प्रैक्टिस के लिए, आप इसको सोल्व करें, आंसर कमेंट सेक्शन में लिखें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।